Hey friends, welcome to exam Aasaan Hai। मेरा नाम है सौरभ और आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग का SDLC process। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग टॉपिक है, तो हम देखते हैं कि क्या है SDLC process। तो देखिए, मैंने आपको पहले ही बताया था कि सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग मतलब सिर्फ सॉफ्टवेयर बनाना ही नहीं होता, एक अच्छा सॉफ्टवेयर बनाना होता है और जो जो प्रोसेसेस होता है वो सभी यहाँ पे इंक्लूड है। मतलब सॉफ्टवेयर बनने से पहले रिक्वायरमेंट गैदरिंग से शुरू करके सॉफ्टवेयर रिलीज तक सारा प्रोसेस पहले से डिफाइन होता है और उन प्रोसेसेस के ज़रिए गुजरने के बाद एक अच्छा सॉफ्टवेयर बनता है। तो एक अच्छा सॉफ्टवेयर बनाने के लिए ये जो हम प्रोसेस यूज़ करते हैं, जितने भी हम प्रोसेस फेजेस यूज़ करते हैं, तो उनको हम वो उसको हम बोलते हैं software development life cycle process, SDLC, जिसका शॉर्ट फॉर्म है SDLC। तो थोड़ा पढ़ लेते हैं कि software development life cycle SDLC is a processes used by the software industry to design, develop and test high quality software. तो सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में कोई भी सॉफ्टवेयर आता है तो एक सॉफ्टवेयर बनना बनाने के लिए सॉफ्ट एक सॉफ्टवेयर बनाने के लिए कुछ प्रोसेसेस होता है, जिन प्रोसेसेस से गुजरने के बाद एक सॉफ्टवेयर बनता है। तो SDLC का यूज़ हम क्यों क्यों करते हैं? To design, develop and test high quality software. High quality software बनाने के लिए, डिज़ाइन करने के लिए एंड उसको टेस्ट करने के लिए, ठीक है। तो बेसिकली आप ऐसे याद रखो, ये सॉफ्टवेयर बनाने का सिर्फ फेजेस है। सॉफ्टवेयर बनाना मतलब सिर्फ कोडिंग करना नहीं होता, ठीक है। तो उससे पहले हमें कॉस्ट एनालिसिस करना पड़ता है, कितना टाइम लगेगा ये भी डिसाइड करना पड़ता है, कौन सी टेक्नोलॉजी में काम होगा ये भी डिसाइड करना पड़ता है। तो ये सब डिस्कशन, डिसीजन लेना, ये एक वे में होता है। तो ये जो वे है और इस वे में बहुत सारा फेज है, तो ये और कोडिंग उसका एक छोटा सा पार्ट है। तो इन सब फेजेस को हम बोलते हैं software development life cycle. तो क्यों इस्तेमाल करते हैं हम software development life cycle process? The SDLC aims to produce high quality software. SDLC का मेन एम है हाई क्वालिटी सॉफ्टवेयर प्रोड्यूस करना दैट मीट्स कंज्यूमर एक्सपेक्टेशन, जो कि कंज्यूमर एक्सपेक्टेशन को मीट कर पाए। ऐसा नहीं कंज्यूमर ने कुछ और बोला और आपने कुछ मतलब कोडिंग करके कुछ और ही निकल आया। तो इसलिए पहले से डिफाइन होना चाहिए कि ये बनना है और कंज्यूमर के साथ इंटरेक्ट करके वो चीज़ सॉफ्टवेयर इंजीनियर डिसाइड करते हैं, ठीक है, कि किस तरह से हाई क्वालिटी सॉफ्टवेयर जो कंज्यूमर सेटिस्फेक्शन को मीट कर पाए वो दी जाए उनको। And reach completion within time and cost estimation, cost estimates. और हम क्या करते हैं SDLC में?
इन टाइम हम हम टाइम भी देख लेते हैं कि कितना टाइम लगेगा, मतलब एक महीना, दो महीना, तीन महीना, कौन सी टेक्नोलॉजी में हम कर रहे हैं, हमारे पास कितने मैन पावर है, उनका स्किल क्या है, तो उसको देख के हम बोल सकते हैं कि हाँ ये इस टाइम में ये हो जाएगा, दो दो महीने में इस डेट के अंदर ये हो जाएगा। एंड कॉस्ट एस्टिमेशन, हम कॉस्ट को एस्टिमेट कर लेते हैं पहले से ताकि software बन जाने के बाद कोई प्रॉब्लम क्रिएट ना हो। मतलब कॉस्ट बहुत, आपने फॉर एग्जांपल एक software बना लिया और जिसका कॉस्ट आप देख रहे हो कि आपका जो ऑर्गेनाइजेशन है वो बहुत ज़्यादा हो गया और कंज्यूमर उसको फिर बाद में ना ले, जो कस्टमर है वो अगर ना ले वो software को, तो बहुत बड़ा घाटा हो जाएगा। तो इसलिए कॉस्ट एस्टिमेट भी हम पहले ही कर लेते हैं software development life cycle model में, ठीक है, जो software बन रहा है उसका। तो इसका कुछ फेजेस है, हम डिटेल में डिस्कस करेंगे इन सब फेजेस को। स्टार्ट होता है Planning से, software जो बनेगा उसका Planning करना पड़ता है, रिक्वायरमेंट गैदर करना पड़ता है, फिर उनको डिफाइन करना पड़ता है पेपर में, फिर डिज़ाइनिंग होता है, फिर जाके coding होता है, coding के बाद टेस्टिंग और टेस्टिंग के बाद deployment, मतलब software को रिलीज़ किया जाता है। तो इन सभी फेजेस को, SDLC के इस फेजेस को हम वन बाय वन समझेंगे। तो पहला है planning and Requirement Analysis, ठीक है। तो पहले क्या होता है, अगर कोई प्रोजेक्ट आता है, software बनाना हो तो कंज्यूमर कस्टमर से इंटरेक्ट किया जाएगा और उनसे इंटरव्यू उन, उनसे इंटरव्यू किया जाएगा, पूछा जाएगा कि क्या क्या Requirements है, ये ये समझा जाएगा। तो यही है रिक्वायरमेंट एनालाइज। जो software बनेगा उस software बनने के लिए क्या क्या Requirements है, किस तरह का software बनेगा, क्या बनेगा। अगर कुछ एग्जिस्टिंग software है तो उन एग्जिस्ट उस एग्जिस्टिंग software से भी कुछ नॉलेज लिया जाएगा। तो इस तरह से रिक्वायरमेंट एनालाइज होगा पहले, फर्स्ट फेज। सेकेंड फेज में क्या होगा, डिफाइनिंग Requirements. जो जो Requirements गैदरिंग किया इंटरव्यू में, कम्युनिकेशन इंटरव्यू करके, कम्युनिकेशन करके, तो वो डिफाइन होगा। जो जो Requirements गैदर हुआ वो डिफाइन होगा ऑन पेपर। इसी को हम बोलते हैं SRS। SRS का मतलब है सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन। उसको हम पेपर में लिखेंगे, पेपर में हार्ड कॉपी या सॉफ्ट कॉपी में उसको डिफाइन होगा। तो SRS भी एक बहुत बड़ा टॉपिक है, मैं आगे डिस्कस करूंगा। तो SRS में क्या डिफाइन होगा, कितना टाइम लगेगा, पूरा प्रोजेक्ट का डिटेल, प्रोजेक्ट कैसा होगा, इंट्रोडक्शन से लेकर शुरू करके, मतलब सब कुछ वहाँ पे होगा। कॉस्ट एस्टिमेशन वहाँ पे होगा, क्या होगा टाइम, मतलब कौन वीक, कौन कौन सा वीक काम होगा इस प्रोजेक्ट के लिए, दो, दो वीक, तीन वीक, चार वीक, पाँच वीक, कितना वीक लगेगा उस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए, तो वो सभी वहाँ पे डिटेल में डिफाइन होगा। तो ये हो गया Requirements Analysis and defining Requirements, मतलब Requirements को एनालाइज करना, उसके बाद ऑन पेपर उसको लिखना, ठीक है।
नेक्स्ट आता है डिजाइनिंग द प्रोडक्ट architecture, मतलब नेक्स्ट है डिजाइनिंग। तो डिजाइनिंग में क्या क्या आता है, बहुत से डायग्राम्स यहाँ पे इंक्लूड होता हो जाता है। जैसे कि फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे meta data and data dictionaries को डिज़ाइन किया जाता है, मतलब जैसे डेटाबेसेस होता है डेटाबेसेस को डिज़ाइन किया जाता है, डेटाबेस का स्ट्रक्चर कैसा होगा वो सब में वो सब डिफाइन किया जाता है। meta-data क्या होता है, meta-data का मतलब है जी डेटा अबाउट डेटा, ठीक है। जो डेटाबेस में जो डेटा रहेगा, हो सकता है आप इस तरह से डेटाबेस में नाम लिख रहे हो कि वो उसका मीनिंग को समझाने के लिए हम डेटा डिक्शनरी यूज़ करते हैं, और उसी में आता है meta data, information about data. इसके ऊपर मैं डिटेल में चर्चा करूंगा आगे के वीडियोस में, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। और नेक्स्ट हम logical diagrams वगैरह बनाते हैं, जैसे कि अगर हमारे पास ऑब्जेक्ट डायग्राम बनाना हो तो क्लास डायग्राम, यूएमएल डायग्राम, ये सब डायग्राम्स हम बनाते हैं। और data-flow diagrams भी इसी फेज में डिफाइन होता है। data-flow diagram का वीडियो मैंने बना दिया है, तो अगर आप चाहो तो देख सकते हो। दो वीडियोस है data-flow diagrams के ऊपर, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा, ठीक है। तो इस फेज में पूरा डिजाइनिंग वाला काम होता है। अगर कोई फ्लो चार्ट हो, data-flow diagrams हो, logical diagrams कुछ भी, तो कभी-कभी यहाँ पे स्यूडो कोड भी लिखा जाता है coding के लिए, ठीक है। नेक्स्ट आता है building और डेवलपिंग द प्रोडक्ट। ये पार्ट होता है coding का। तो यहाँ पे एक्चुअल coding अब किया जाएगा, क्योंकि अब सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट समझा गया, डिजाइनिंग आपका क्लियर है कैसे डिजाइन करना है। अब उस डिजाइन को देख करके जो प्रोग्रामर होते हैं या फिर जो डेवलपर्स होते हैं वो डेवलप करते हैं सॉफ्टवेयर को, ठीक है। तो यहाँ पे पार्ट आता है coding का। अब coding हो, coding हो जाने के बाद सॉफ्टवेयर रेडी, अब होगा टेस्टिंग द प्रोडक्ट। ये मेन पार्ट है, test product, testing the product, ये मेन पार्ट है हाई क्वालिटी सॉफ्टवेयर देने के लिए। क्योंकि देखिए अगर coding हो जाने के बाद अगर हम सॉफ्टवेयर को क्लाइंट के पास दे दें तो हो सकता है उस सॉफ्टवेयर में कुछ बग्स हो, कुछ एरर हो जो डेवलपिंग के टाइम पे हमको नहीं दिखा। तो इसलिए टेस्टिंग बहुत ज़रूरी है। और टेस्ट कर, कर, टेस्ट जब हम जे, टेस्ट जब करते हैं तो वहाँ पे बहुत तरह का एरर शो होता है और उस एरर को क्लियर करने के फिर क्लियर करने के बाद हम कस्टमर को देते हैं। अब टेस्टिंग भी बहुत बड़ा टॉपिक है और टेस्टिंग बहुत बड़ा क्या, जैसे coding डेवलपिंग एक प्रोफेशन है तो ऐसे ही टेस्टर भी, सॉफ्टवेयर टेस्टर भी होता है जो प्रोडक्ट टेस्ट कर, प्रोडक्ट को टेस्ट करने के लिए खास रखा जाता है। बहुत तरह का टेस्टिंग होता है, black box testing, white box testing, इसको आगे हम डिस्कस करेंगे। तो नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट प्रोसेस है deployment in the market at maintenance. तो deployment, deployment मीन्स सॉफ्टवेयर को अब रिलीज किया जाएगा टेस्टिंग हो जाने के बाद।
और फिर मेंटेनेंस आ जाएगा। मेंटेनेंस में यानी कि software अगर अपडेट होगा तो मतलब coding में कुछ चेंजेस करना पड़ेगा, उन कस्टमर ने बोला हमको लॉगिन यहाँ पे नहीं यहाँ पे चाहिए, तो वो मेंटेनेंस में आ जाता है, ठीक है। अगर कुछ मतलब रिलीज़ करने के बाद, software रिलीज़ करने के बाद दो तीन महीने बाद कुछ प्रॉब्लम्स आया software में, तो वो मेंटेनेंस फेज में आ जाता है, ठीक है। तो मेंटेनेंस चलता रहता है। तो SDLC Models क्या होता है, एस डी, ये, ये तो था SDLC process। अब आते हैं SDLC Models के बारे में। तो there are various software development life cycle models defined and designed which are followed during the software development process. तो बहुत तरह का SDLC Models है जिन मॉडल्स को हम यूज़ करते हैं, यूज़ करके software को डेवलप करते हैं। तो आपके मन में ये सवाल हो सकता है कि software development यही तो एक प्रोसेस है, इनका मॉडल्स बनाना क्यों ज़रूरत ज़रूरी हो गया। तो देखिए, ये software किस तरह का software है उसके ऊपर डिपेंड करके हम चूज़ करते हैं। बहुत तरह का मॉडल्स है, जैसे waterfall model, iterative model, spiral model, V model, big bang model, ये तरह तरह का वे है SDLC का। SDLC क्या है? SDLC process, और इन प्रोसेसेस को एग्जीक्यूट करने के लिए ये सब वे है। इन वे को हम व्हाट नाम देते हैं, waterfall model, iterative model, spiral model, इस तरह से। तो हर एक मॉडल अलग-अलग होता है, लेकिन उन सब में ये जो कॉमन प्रोसेसेस, ये जो कॉमन SDLC का पार्ट है ये तो ज़रूर होगा, लेकिन उनका एग्जीक्यूट थोड़ा, एग्जीक्यूशन थोड़ा बदल जाएगा, इसलिए नाम चेंज हो गई, हो जा रहा, नाम चेंज हो रहा है, Waterfall Model, Iterative Model। तो इन सभी मॉडल्स को हम आगे जाके डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो फिलहाल के लिए इतना ही। होप कि आपको SDLC प्रोसेसेस के बारे में पूरा समझ में आया है, और नेक्स्ट वीडियो में मैं स्टार्ट कर दूंगा SDLC Models को डिटेल में डिस्क्राइब करना। तो वीडियो को अच्छा लगा है तो प्लीज़ कमेंट करके बताना, कोई डाउट है तो मुझे ज़रूर बताना कमेंट करके, या फिर मुझे मेल भी कर सकते हो आप। और चैनल पे अगर आप नए हो तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर देना, और सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन आएगा उसे भी क्लिक कर देना, ताकि मेरे जो भी नया वीडियोस होगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।